भले ही अपना कह लें कि दारू बंद कर दिए, दारू बंद कर दिए, दारू बंद क्या कर दिए, आप लड़के लोग का भविष्य बर्बाद कर दिए, जो कि 10 साल 12 साल के बच्चा दारू पहुंचाता है, दारू बेचता है। इसलिए दारू बंद करने से नया पीढ़ी का जीवन भविष्य बर्बाद होने पर है और अपना बिहार स्टेट का रेवेन्यू दूसरे स्टेट में जा रहा है। उनका वाजिब कहना है कि जब जो भी जिस बिहार के कोने-कोने से सभी विपक्षी के विधायक भी जीत कर आए हैं, अगर उनको सदन में अपना घर में ही इज्जत नहीं है, जब वहाँ से आदमी चुन करके भेजा है कि हमरा इस सबसे एक नंबर आदमी है, इन्हीं को भेजना है, और वो आदमी जब वहाँ मार पीट, लात जूता ढेला फेंका फेंकी जब उनके साथ हो रहा है, तो उन लोग सदन तो कह रहे हैं कि हम बहिष्कार करेंगे, सभी विपक्षी को इस्तीफा दे करके चुनाव के मैदान में जाना चाहिए। बिहार विधानसभा के सदन के अंदर जो भी हुआ है वह बहुत ही निंदनीय है। आज जो सभी लोग पूरे बिहार से 243 आदमी चुना कर जाते हैं और पक्ष और विपक्ष सदैव होते आया है, सदैव होते रहेगा, लेकिन जिस तरह से इस बार विधानसभा में देखने के लिए मिल रहा है वह आज़ादी से लेके अभी तक ऐसा नहीं हुआ है कि विधायक को जो माननीय हैं उनको बाहरी आर रैपिड एक्शन फोर्स बुलाकर, सीआरपी बुलाकर पिटवाया जाए। और
नमस्कार, आप देख रहे हैं Rad News. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। बिहार की राजनीति इन दिनों गरमाई हुई है। सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच सदन से लेकर सड़क तक पर ठनी हुई है। लोग एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगा रहे हैं और इसी मसले पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए बाढ़ विधानसभा से निर्दलीय प्रत्याशी रह चुके lalu mukhiya उर्फ karanveer singh yadav जी मौजूद हैं। आइए हम बात करते हैं। जिस तरह से विधानसभा के अंदर और बाहर सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच टकराव चल रहा है, कैसे देखते हैं आप इसको?
देखिए, आज बिहार विधानसभा के सदन के अंदर जो भी हुआ है वह बहुत ही निंदनीय है। आज जो सभी लोग पूरे बिहार से 243 आदमी चुना कर जाते हैं और पक्ष और विपक्ष सदैव होते आया है, सदैव होते रहेगा, लेकिन जिस तरह से इस बार विधानसभा में देखने के लिए मिल रहा है वह आज़ादी से लेके अभी तक ऐसा नहीं हुआ है कि विधायक को जो माननीय हैं उनको बाहरी आर रैपिड एक्शन फोर्स बुलाकर, सीआरपी बुलाकर पिटवाया जाए और महिला विधायिका के साथ बेइज्जत किया जाए। यह कहीं पर से भी कोई भी व्यक्ति देखेंगे तो वह निंदा ही करेंगे। इसलिए कि माननीय मुख्यमंत्री जी को जब या वहाँ जो सदन चलता है अध्यक्ष के हिसाब से, अध्यक्ष जी के रूल रेगुलेशन से जो विधानसभा के अध्यक्ष होते हैं, और उनके रूल रेगुलेशन में अभी तक कई बार हुआ है, हल्ला गोदल्ला होता है विपक्ष के साथ, तो उसमें रैपिड एक्शन और सीआरपी और बीएसएफ को बुलाया वो नहीं जाता।
जी। जी जी।
उसके लिए अलग प्रावधान है जो कि मार्शल का बहाल किया गया है। उसके लिए मार्शल को बुलवाते हैं अध्यक्ष जी और मार्शल के द्वारा उनको साइड किया जाता है, न कि फोर्स को बुलाकर पिटवाया जाता है और मार खिलवाया जाता है। और बहुत पाक साफ से जो सदन के नेता हैं वो बहुत पाक साफ से भाषण दे रहे थे कि ऐसे नहीं होना चाहिए, ऐसे नहीं होना चाहिए। आप कहाँ गए थे जिस समय सदन चल रहा था, जिस समय सदन में इस तरह के बात उठ रहा था? तो जब सदन में आप रहते हैं और उस समय आप सीआरपी का व्यवस्था करते हैं तो इसमें माननीय अध्यक्ष महोदय को भी तौहीनी है कि उनके कार्य क्षेत्र में जाकर कोई दूसरे व्यक्ति हैंडल करे कि सीआरपी को बुला दे, बीएसएफ को बुला दे और उससे उनके विधायक, विपक्षी दल के नेता और विधायक को बेइज्जत किया जाए, मारपीट किया जाए।
जिस
पुलिस जिस तरह से आप लोग वीडियो आप ही लोग के चैनल के माध्यम से देखने के लिए मिला है कि किस तरह से विधायक को गोड़ हाथ टांग करके फेंका जा रहा है और किस तरह से लात जूता पड़ रहा है।
जी जी।
क्या जो पूरे बिहार के माननीय हैं,
बिल्कुल।
पूरे बिहार में 243 क्रीम है,
जी जी।
वही आदमी चुना कर उस सदन में जाते हैं और उस क्रीम और उस माननीय को किस तरह से इज्जत वहाँ के लोग जो अभी सरकार में हैं किस तरह से दुर्व्यवहार किए हैं वो आप लोग से छिपा हुआ नहीं है। उसके बाद आज आप सरकार में हैं, कल विपक्षी भी सरकार में रहेगा, तो आपको भी उसी तरह से करे तब कैसा लगेगा। लेकिन हम सभी लोग को कहेंगे कि जो जिनके संस्कार में है, जो जिस टाइप से कराए हैं, उन्हीं को मुबारक हो। और हम जो विपक्षी दल के नेता हैं और विपक्षी दल के जो विधायक हैं, उनको हम इतना ही कहेंगे कि अपने सहनशीलता से काम लें और इसको जवाब जनता देगी।
जी जी जी। जिस तरह से सीएम nitish kumar जी कह रहे हैं कि ये विधानसभा अध्यक्ष के कार्य क्षेत्र का है और जो कुछ भी हुआ है उसके लिए विधानसभा के अध्यक्ष जिम्मेदार हैं, लेकिन जिस तरह से एसपी को, डीएम को बुलाया गया तो कहीं ना कहीं जब विधानसभा के अध्यक्ष कैद में थे तो बुलाने वाले सत्ता प्रतिष्ठान में बैठे लोग ही थे और जिस तरह से दुर्व्यवहार माननीय से किया गया तो उसके पीछे भी हाथ सत्ता पक्ष के लोगों का ही है। तो क्या नीतीश जी जिस तरह से पल्ला झाड़ रहे हैं तो पल्ला झाड़ के वो बच पाएंगे?
जैसे देखिए, चाहे हमारे डीएम साहब को वहाँ बुलाया जाए, चाहे हमारे एसपी साहब को वहाँ बुलाया जाए, किन व्यक्ति बुलाए, अध्यक्ष महोदय बुलवाए या पार्टी के मुख्यमंत्री बुलाए या पार्टी के और नेता जो हैंडल करता है वो बुलाए। जब सदन चालू रहता तो एक सिपाही अंदर नहीं घुसता है बिना अध्यक्ष के मर्जी के, बिना एसपी साहब नहीं जाते हैं, डीएम साहब सदन के अंदर नहीं जाते हैं, हाउस जब चालू रहता है तब।
जी बिल्कुल।
लेकिन इस समय उनको कौन बुलाया? अध्यक्ष जी बुलाए या नीतीश जी बुलाए? अब तो इन्हीं लोग जवाब देंगे कि कौन उनको सूचना दिए, कौन उनको बुलाए। और उनको घिरे हुए था तो घेराव करना या विधानसभा में धरना प्रदर्शन करना यह नैतिक अधिकार नहीं है। ये नैतिक अधिकार है कि कोई भी चीज़ आप नहीं सुनिएगा तो हम विपक्ष में हैं तो हम धरना करेंगे, प्रदर्शन करेंगे, उससे भी नहीं होगा तो आंदोलन करेंगे।
जी बिल्कुल। एक एक बार तो बता रहे हैं कि उदय नारायण चौधरी जी जो पूर्व विधानसभा के अध्यक्ष हैं कि वो तीन दिन तक लोगों ने उन्हें घेर कर बैठा रखा था।
तो जब उनको तीन दिन तक घेर करके रखे रहे तो भी लोग आज उस समय उदय चौधरी जी पूर्व अध्यक्ष विधानसभा के थे, वो क्यों नहीं सीआरपी को बुला करके सबको पिटवा दिए? वो क्यों नहीं ला करके सीआरपी, बीएसएफ, आर्मी उनके अंडर में भी तो फोर्स था, लेकिन वो मार्शल के इस्तेमाल हर समय किए हैं। चूँकि विधानसभा में शांति कायम रखने के लिए मार्शल बहाल किया हुआ है ताकि कोई भी बाहरी फोर्स वहां नहीं जाएगा।
जी,
तब फिर यहाँ और उदय नारायण चौधरी जी को अगर घिराव हुआ और इस तरह से दिए तो उनके कार्यकलाप से भी जो अभी के माननीय अध्यक्ष जी हैं और चाहे अभी के माननीय मुख्यमंत्री जी हैं, उनका कार्यकलाप जो पहले में हुआ है उससे उनको सीख लेना चाहिए कि किस तरह से विधानसभा को चलाया जाता है।
प्रतिपक्ष के नेता तेजस्वी यादव आरोप लगा रहे हैं कि तानाशाह हैं nitish kumar और तानाशाही हिटलर शाही की ओर बढ़ रहे हैं। उसी की दिशा में उन्होंने जो पुलिस बिल लाया है, पुलिस अब बिना आपको मतलब बताए हुए आपके घर को सर्च कर सकती है, आपके घर घर के अंदर जा सकती है, आपको गिरफ्तार कर सकती है। ये पुलिस बिल में जो नया बिल पास हुआ है विधानसभा में, उसमें ये है प्रावधान। तो क्या लगता है कि सचमुच ये हिटलर शाही की तरफ ही बढ़ रहे हैं?
ये किस किस सबसे पहला नंबर हिटलर शाही करने के लिए तो चले हैं, लेकिन यह जो धारा और यह जो नियम किस इलाके के लिए है, सब अलग-अलग बांटा हुआ है। अगर बिहार भी पाकिस्तान के बॉर्डर के नज़दीक रहता, चाइना के बॉर्डर नज़दीक रहता, जो कि यहाँ घुसपैठ हो सकता है, ऐसे स्थिति में वह सीआरपी और आर्मी को पावर है कि किसी को घर के तलाशी ले सकता है, न कि वहाँ के पुलिस के पावर है।
जी
और जब यहाँ पर कोई बॉर्डर हमारे पास नहीं है, कोई आतंकवाद यहाँ नहीं है, तब फिर ये जो नया नियम जो बनाए हैं, तो इसके मतलब तो है कि और पुलिस प्रशासन दुनियादारी सभी को छुट्टा साण छोड़ देना है, ताकि जो उनके आने के विरोध में रहे उसको जा कर के पुलिस दबोचे।
तो इस तरह से नहीं चलता है। जो नियम बना हुआ है कि अगर कोई अपराध किया है, पुलिस उसके पीछे हर समय लगी रहती है, पुलिस पकड़ता है, पकड़ करके जेल भेजता है, नहीं हाजिर होते हैं उसके वारंट लेते हैं, सर्च वारंट लेते हैं, ज़रूरत अनुकूल उनका घर को भी छापा मारते हैं, लेकिन न्यायालय से परमिशन के बाद।
जी।
और यहाँ तो है कि अगर यदि जो जो जिस तरह से उनका बिल लाया गया है कि आपके बारे में सिर्फ पुलिस को विश्वास हो जाए कि आप अपराधी हैं, आप भले अपराध नहीं किए हों, लेकिन उसके मन में ये विश्वास हो जाए कि आप अपराधी हैं तो आप अपराधी हैं, आपको ले जा कर करके थाना में बंद कर कर करके जेल भी भेज सकता है।
जी जी जी। उसमें ये भी है कि कोर्ट भी आप नहीं जा सकते।
कोर्ट भी आप नहीं जा सकते हैं,
जी जी।
क्योंकि पकड़ करके आपको जेल भेज देगा तो आपको कोर्ट जाने का कहाँ मौका मिलेगा। ऐसे तो है कि आप एंटीसिपेटरी जाते हैं, अथी में जाते हैं।
नहीं, इस बिल में प्रावधान किया गया है कि आप कोर्ट नहीं जा सकते और सरकार जो है इजाज़त देगी उसके बाद ही आप कोर्ट में जा सकते हैं। ये मतलब ये और खतरनाक है।
यही तो काला नियम है, ये काला नियम है।
जी
फिर न्यायपालिका काहे के लिए बनाए हैं जब उन्हीं से सब परमिशन लेने के लिए जाएगा तब? कई गो केस में उनसे परमिशन लेने के लिए थानेदार जाएंगे कि चलते हैं मुख्यमंत्री जी के यहाँ से परमिशन लाते हैं। फिर कोर्ट काहे के लिए है?
जी बिल्कुल
कोर्ट जायज नाजायज देखने के लिए क्यों बनाया गया है? वो न्यायपालिका है, ये कार्यपालिका है। कार्यपालिका और न्यायपालिका में दोनों में अंतर है। अगर यदि जो कार्यपालिका न्यायपालिका नहीं होता तो कार्यपालिका और नंगा नाच करता।
बिल्कुल। अच्छा, एक चीज़ बताएं कि जिस तरह से इस बार बिहार विधानसभा सत्र जो बजट सत्र चल रहा था उसमें शराब को लेकर के काफ़ी हंगामा हुआ कि शराब पूरे बिहार में मिल रहा है। lalu mukhiya जी क्या मानते हैं कि शराब सचमुच बिहार में बंद है या नहीं है?
शराब जो ब्रांड का चाहिए वो सब ब्रांड मिलता है सभी जगह, देसी से लेके विदेशी तक। कहाँ कहाँ पर रोक लगा करके रखेंगे? और आ रहा है जो उनको नहीं जना रहा है। जो शराब बंदी किए हैं तो आ तो रहा है ट्रके से, कैसे जा रहा है पूरे बिहार में फैल कैसे रहा है? दुकान बंद है, सब चीज़ बंद है। वो बंद करने से बेहतर रहता कि चालू रहता, उससे सरकार को भी रेवेन्यू आता। और आज शराब नहीं भी बिक रहा है तो भी मनमना शराब मिल रहा है और अपना बिहार स्टेट का पैसा दूसरे स्टेट में जा रहा है, तो जा रहा है और बिहार का आमदनी कम रहा है, शराब तो मिल ही रहा है।
जी
भले ही अपना कह लें कि दारू बंद कर दिए, दारू बंद कर दिए, दारू बंद क्या कर दिए, आप लड़के लोग का भविष्य बर्बाद कर दिए, जो कि 10 साल 12 साल के बच्चा दारू पहुंचाता है, दारू बेचता है।
इसलिए दारू बंद करने से नया पीढ़ी का जीवन भविष्य बर्बाद होने पर है और अपना बिहार स्टेट का रेवेन्यू दूसरे स्टेट में जा रहा है। इससे बेहतर था कि बाढ़ अनुमंडल में तीन दुकान था, तो कोई भी कहीं से आता था खरीदने के लिए तो यही तीन दुकान में, और यहाँ से खरीद के लेके जाता था।
जी
अगर एगो बोतल ले गया है, दस गो आदमी हो गया तो उसी में काम चल जाता था। और अभी तो पीने के लिए बैठा हुआ है, फोन करेगा कि हाँ दो गो बोतल लेके आओ, दो गो बोतल के साथ भुंजा चखना गिलास पानी सभे पहुंच जाता है, उसको उठ के कहीं जाना नहीं है। आज तो होम डिलीवरी चल रहा है। भले नीतीश जी कह लें कि दारू बंद कर दिए, दारू बंद कर दिए, दारू उरू बंद नहीं हुआ है, वो सभी को नुकसान है। नया पीढ़ी को भी नुकसान है कि जो बच्चा पढ़ने के लिए जाता था उसको लोभ हो गया कि दो सौ रुपया मिला, कहीं दो गो बोतल पहुंचाना है पहुंचा देता है। पढ़ाई छोड़ के अभी उसी में लड़के लोग भाग रहे हैं। इसलिए दारू बंदी से बिहार का क्षति है, बिहार का नुकसान है और दारू खुल्लम खुल्ला मिल रहा है।
आखिरी सवाल, जिस तरह से विधानसभा के अंदर मारपीट हुई, सड़क पे आरजेडी के कार्यकर्ताओं को पीटा गया, दौड़ा दौड़ा करके पीटा गया, हम हमारा सवाल है आपसे कि प्रतिपक्ष के नेता कह रहे हैं कि अगर ये लोग माफ़ी नहीं मांगते हैं तो हम पाँच साल तक सदन का बहिष्कार करेंगे। कैसे देखते हैं उनके फैसले को आप? सही है?
उनका वाजिब कहना है कि जब जो भी जिस बिहार के कोने-कोने से सभी विपक्षी के विधायक भी जीत कर आए हैं, अगर उनको सदन में अपना घर में ही इज्जत नहीं है, जब वहाँ से आदमी चुन करके भेजा है कि हमरा इस सबसे एक नंबर आदमी है, इन्हीं को भेजना है, और वो आदमी जब वहाँ मार पीट लात जूता ढेला फेंका फेंकी जब उनके साथ हो रहा है, तो उन लोग सदन तो कह रहे हैं कि हम बहिष्कार करेंगे, सभी विपक्षी को इस्तीफा दे करके चुनाव के मैदान में जाना चाहिए।
हमसे बात करने के लिए आपका बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
तो ये थे karanveer singh yadav उर्फ lalu mukhiya जी, जिनका कहना था कि बिहार में जहां चाहें आप वहां शराब उपलब्ध है और शराब की होम डिलीवरी हो रही है और इसके वजह से बिहार की आने वाली पीढ़ी जो है वो बर्बाद हो रही है। यही नहीं, इन्होंने प्रतिपक्ष के नेता तेजस्वी यादव के उस बात का भी समर्थन किया कि हम सदन का बहिष्कार करेंगे। Yogesh Chakraborty, Rad News, Barh.